नमस्कार दोस्तों, आपका YouTube channel helping hotelier में स्वागत है। दोस्तों, भारत में घूमने के लिए काफी जगह है। कई टूरिस्ट स्पॉट तो इतने फेमस हैं कि वहां आपको हजारों लोगों की भीड़ मिल जाएगी। पर हमारे विशाल और खूबसूरत देश में कुछ टूरिस्ट स्पॉट ऐसे भी हैं जो घोस्ट टूरिज्म के लिए काफी पॉपुलर हैं। ऐसे ही कई जगहों को देवताओं की शक्ति का रूप माना जाता है, जहां कुछ चमत्कार देखने को मिलते हैं। इन जगहों के रहस्य में कोई वैज्ञानिक कारण समझ नहीं आता, तो चलिए इनके बारे में जानते हैं। नंबर एक, कसारा घाट, मुंबई नासिक राजमार्ग। मुंबई नासिक राजमार्ग आपको कसारा घाट नामक एक ऐसी ही एक जगह ले जाएगा जिसे भूतिया नाम से जाना जाता है। यह एक ऐसी जगह है जहां पर लोगों ने या तो भूतों को देखा है या फिर भटकती आत्माओं को महसूस किया है। जाहिर तौर पर यहाँ पर सड़क के दोनों ओर लगे पेड़ और झाड़ियां खौफनाक तरीके से आप पर झूमने लगती है। कुछ लोगों ने तो इन पेड़ पर बैठी एक बूढ़ी बिना सिर वाली औरत को भी देखा है। यह कुछ ऐसी चीजें हैं जिन्हें देखकर आपका नर्वस सिस्टम भी हिल जाएगा। जो भी लोग यहाँ से गुजरते हैं उनके इस तरह के ही दावे होते हैं। यहाँ से लगभग हर रोज ऐसी भूतिया कहानी सुनने को मिलती रहती है। नंबर दो, जुड़वा बच्चों का गांव कोदनी। केरल का एक गांव जहां का रहस्य जो है वैज्ञानिक भी नहीं समझ पाए। मलप्पुरम जिले में मौजूद कोदिन्ही गांव ऐसा है जहां 90% ट्विंस हैं। जी हां, यहां हर दूसरे घर में जुड़वे बच्चे होते हैं। इसके अलावा तिड़वे बच्चे भी मिलते हैं, मतलब एक ही जैसी शक्ल के तीन तीन बच्चे। गांव को सरकार भी विलेज ऑफ ट्विंस कहती है। कोदनी गांव के साथ एक और अजीब बात है, यहाँ की महिलाएं अगर किसी और गांव में शादी करके जाती हैं तो भी उनके जुड़वा बच्चे होते हैं। इस पर कई वैज्ञानिकों ने भी रिसर्च की है, अभी तक उनके पास कोई जवाब नहीं मिला है। उनका मानना है कि यह यहाँ के पानी की वजह से है और यहाँ के स्थानीय लोगों का कहना है कि यह देवताओं का आशीर्वाद है। ये गांव केरल के इंटरनेशनल एयरपोर्ट से 40 किलोमीटर की दूरी पर है। ये गांव इस वजह से इतना पॉपुलर हो गया है कि यह गांव भी एक टूरिस्ट स्पॉट में माना गया है। दोस्तों, ऐसे और भी इंफॉर्मेटिव और फैक्ट वीडियोस के लिए subscribe YouTube channel helping hotelier.